लगा ने चाकरता रहे से तो अगंडी कारवे में माणड़ हुँं। मैं परिशके पार भगें अगंड़ मुद दूसरे जे। बोलिए शिवल्लभागी शली ओधे शिवल्लभागी शली ओधे। अत्रे पुझेशिना चाणुमाद दत्रना श्रुमुलीकाजी आने संत्वंदों परिचे माटे अमारा वडेल व्रजिना परामशक आने वा पुझनिय पग्वदी स्रिप्रमदायने विंति करिश पिलकोनों परिचे आपे दर्शन लगबग सड़ा बार नी आजो बाजो बार वी सड़ा बारे त्या सुधी आपन्या निश्रिंत रुपे परिचना मतनों लाबलो आने दर्शन पछी आपने जान करवा मावशक के दर्शन खुली गया शे चलिए आपनों उपर नों लाबपन नी मिस्थाय साथी साथ आजे पन कुणवारानों मरूरत गिर्राजीव पर छे ते गाले स्वयम गोर्दन धरनना स्वरुपाप में दर्शन करावा गिर्राजबावाए एवरी ति आजे बीजव सिंगार विशिस सिंगार छे तो बधा आईया राजबोग आर्ती पछी आपसरी पुज्य शिपन प विराजमान वर्दमान विदमान मरूपना स्वरुपने साष्टां दर्वद बरसाना से आये होगे संद बुन्त को प्रणिबाप्त आपसकतो बगस्मरर्ण मुख्या जी नू अर्खान अजी उत्रवारात नू बदा अर्खे छे दस वरस नी उमर थी बागवादी कथा करी रहाज पर सौथी वदू कहांगे एक शंग्षिक्त माउं बोलू किजे थी एमनू अपने वदेरे सामरी शेख्ये एमने रसीली वरद्यात्रा नू एक पु मुख्या जी ने पोथी नी अपड़ी अत्रा करिया चे इतना मुख्या जी बद्या सोभाय अत्रामा क्यासी आवे आवे आ तुरान पुस्त के मने मंगता है त्यारे तिलकायत मारे जे खयोगू कि एक अमे आचारियों आची शो विजू स्रिनाज जी नी जे अस्टिसाखा कि इतना मुख्या जी थायार जी अठीश गया जी आपड़ा मुख्या प्रू मुख्या जी नी घृष्या जी और एक अमेह बद्यास से अंग्रामा किया जी बदाज जी वेगारी जी देखा नी लिघए खुखाव भाद एप पुख्य हैं तो मुर्लीगाजी कल्यांकारी यह मान्द मंदेर मां, रमेश बावा ना सानित्य मां, पुझे श्री मॉर्लिका जी बागवत ने कथा करी रहा छे, और सौथी विश्रश अभे अंग्रे जी मां पन ब्रजयातर नों पुस्तक कमिनों नी गुजिरती मां पन सभासंदर था ही रही हो छे, मॉर्लिका जी आपको पर बताया, अभी आप आदा गंडा तक को खरो, 15 मेंट से ज्यादा, थोड़ा श्क्रम में करें। करें जैश्री कृष्णा जैश्री कृष्णा जैश्री राधे आप सब वैश्णवों के मध्य आकर पुझ्य भगवन रूप आचारे चलान के सानित हैं एक मन को बहुत आध्यात्य की शक्ति प्राप्त हुई और एक छोटा सा व्रत्तामत याल आया है एक बार श्रीमन महाप्रभुजी के निकट एक व्यक्ति गए और जाकर महाप्रभुजी से प्रात्ना की भगवन आज सो ब्राह्मनों को कुछ भोजन कराने की इच्छा हो गई है आपका क्या विचार है तो बोले अरे सो ब्राह्मनों को भूजन कराओगी उससे च्छाहे किसी एक वैष्णव को भूजन करादू सो ब्राह्मनों की बराबर है तो बोले अगर मैं सो वैष्णवों को भूजन करादू तो बोले एक किसी कृष्णा हनुरागी हक्त को भूजन करादू सो विष्णाओं के बरावर परमानुरागी अगर मैं सो परमानुरागी वेश्णाओं भक्तों को भूजिन करा दूं तो महाप्रभुजी के आँखों में अश्रू आ गए वह भी या इस जगत में सो परमानुरागी जन मिलेंगे ही नहीं लेकिन आज इस पश्चंक शित्र में आने के बाद भी है और इतने अधिक संक्षा में आप सब परमानुरागी जनों को देखकर शिवल्लवाचार जी महराज की साक्षात कृपा का मूर्तिमान दर्शन हो रहा है आप सब परम वैश्नव है वैश्नव कौन विश्नव अपत्यम वैश्नव यो ठाकृदी के बालक हैं उनकी करपा से पोशित हैं पाले हुए हैं वो ही सब वैश्नव हैं आप सब आचारे चल्वों की मुखारविन में से निरंतर सुनते रहते हैं रस्पान करते रहते हैं इतना यह पवित्र मार्ग है पुष्टी मार्ग को यदि करपा मार्ग कहा जाए तो कुछ अनचित नहीं है करपा मार्ग ही पुष्टी मार्ग है क्योंकि सब लोग आप जानते हैं महा प्रभुजी ने यत्र दत्र हमारे श्रिभारत भूमी में जहां जहां श्रिमत भागवत जी के पारण की हैं जिनको हम लोग बैठक जी बोलते हैं तो यह पुष्टी मार्ग के जो प्रवरतत थे श्रियाचारे पाग इसका निश्कासन भी हमारे इस रस्मय ग्रंथ श्रिमत भागवत जी से ही हुआ भागवत जी में जिती असकंद में पुराण के दस लक्षन बताए हैं और सब जानते हैं भागवत पुराण क्या है तेने यम वाममय मूर्ति ही प्रत्यक्षा वर्तते हले हैं हमारी ठाकुर की शब्दमई प्रतिमाही श्रिमद भागवत है तो पुरान के लक्षण नहीं वो सक्षत भगवान के दस लक्षण बताए है अत्र सर्ग विसर्गश्च स्थानम पोशनम उतयह उनमें चौथा लक्षण है पोशन पोशन माने ठाकुर जी की अकारण जीव के उपर जो क्रपा है अकारण जो करुणा है जो उनका वातसल्य है उनकी हमारे उपर दया है यहीं पोशन है उनकी क्रपा से हम लोग कोशत हो रहे हैं तो उनकी क्रपा से कोशत होना यहीं पुष्टी मार्ग है इस मार्ग में केवल जीव को भगवद कृपा का अश्र हें केवल भगवद कृपा का और देखो वेधा में कहा है नायम आत्मा प्रवचने नलभ्या न मेधया न बहुना अश्रते न यमे वैश व ग्रुणते न लभ्या तसेश आत्मा विग्रुणते तरुन स्वाम थाकुर को ना प्रवचन से प्राप्त किया जा सकता है ना मेधया बहुत बुद्धी से पढ़ने लखने से भी नहीं पाया जा सकता है ना बहुना शुरते ना बहुत कुछ सुनने से भी नहीं पाया जा सकता है तो कैसे पाया है योगिया जिस लेगा वो स्वेम वरन करनेगा वो स्वेम व स्वेम वजसेर्पर करदेगा यह यह निष्ञध नहीं हूं तोычно मईग सतव करते हैं तो उसकी झाज में पुराक्ति हो जाएगी इसलिए इस मारग को साध्य तो सेमोग को करपा से था अह आप सब जानते सर्व साधन शून्यों जीव मैं सामर्द है जो को साधन कर सके कोई साधन नहीं और ना साधन के बल से भगवान को पाया जा सकता है केवल और केवल उनकी करपा गुस्वामी तुलसिदाजी माराजी ने एक बड़ा सुन्दर पद में कहा है केही आचरण भलो माने प्रभू सोतोन जान परेव तुलसिदास रगुनाथ क्रपाको जोहत पंथ खरेव जाको हरी दड़ करी अंग करेव केवल खड़े उनकी करपा की बाट जोहते रगो केवल उनकी करपा कब प्राप्त होगी कब मिलेगी करपा की आचना करते है क्योंकि देखें बिना करपा के कोई इस मार्ग पर चरण भी नहीं रख सकता है भुस्वामीजी मार्ट ने कहार मानस जी में एतिहरी करपा जयासु पर होई पाए दे इही मारगस होई जब अच्शे करपा की में बर्सकर भगवन करते गजियैं तब इस मार्ग पर पैर रखने की शक्ति मिलती नहीं तो इस मार्ग पर चरण रखना भी सब के भाग्य में नहीं है भगवान की करपा से उनकी करपा से उनकी करोणा से उनकी दया से जीव का पोशन हो यही पुष्टे हो अब देखे, आप तो सब जानते हैं देखं एक चोटी सी चर्चा। पुष्टी मार्ग में आचारियों के दोरा जीव को ब्रहम संबझ कराई दाता है। यहाँ दीक्षा संसकार को ब्रहम संबझ करते हैं आप सब पर इचित हैं। ब्रहम संबढ़न क्या है। जीगात्मा और परमात्मा का जो सनातन संबंद है जिसको हम लोग भूल गए हैं वो संबंद गुरुजन आचार्यजन फिरसे जीव को याद दिलाते हैं हमारा और वगवान का क्या संबंद है विदों ने कहा है द्वा सुपर्णा सयुजा सखाया समानम वर्क्षम परिशस्व जाते तयो रन्यों पिप्पलं स्वादवत्ति अनश्नन में अन्यों अभिचाग शीति पले इश्वर और जीव यह दो पक्षी हैं जो वर्क्ष पर बैठे हुए हैं सनातन सखा हैं हम सब ठाकुर के सनातन सखा हैं लेकिन जब हम लोग अपने इस स्वरूप को भूल जाते हैं भगवान से जो हमारा संबंद है उस भगवत संबंद को भूल गर मैं पुरुष हू जब इसमर्ण में रहते हैं तो गुरुजन आचारजन उन भावों का उन मूलन करके उनों को नश्ड करके इश्वर से जीव का क्या सनातन संबंद है उसको याद कराते हैं और यह स्मृति कराना ही ब्रह्म संबंद है हम लोग अपने पूर्व स्वरूप को समझ सकें वास् दासो हम तब हम श्रीक्रिष्ण हम श्रीक्रिष्ण तवासमें हम सब ढाकुरजी के डास हैं क्योंकि शिंत वल्लवा चैनल जी महाराज ने जब श्राणावती धर्म का वृटन किया तो वहां उन्होंने दो इस लोप लिये श्राणावती श्रीमत गीताजी का है और एक इष्लोग वल्मी की रामयण का है चर्णागति dot गीताजी का सरवस्व हैu अाकरी इष्लोक अठारीमिय अध्याय का वहां भगवान्य का आज सर्वधर्मान परित करते जो मामेकं शर्णव्धर आँ योई हम लोग लुट्य वैदिक धर्मों में फसकर परम धर्मों को भूल जाते परंधर्म कौन है भगवान को उसे हम लोग भूल जाते हैं तो यहां भगवान ने का एकम शरणम केवर मेरी ही शरण में आना और दूसरा इश्लोक वालमी की रामन का लिए जिस समय विभीशन जी महाराज शरण में आये हैं और अब देखो युद्ध की तयारी हो रही है चारों और राम जी की सेना जो है रामन के उपर युद्ध करने को तैयार है अक्रमन के लिए और उसना में जब विभीशन जी महाराज शरण में आये हैं तो वहां भगवान में वालमी की रामन का इश्लोक है एक प्रतिव्या वाक्य कहा बोले अभयम सर्व भूतेव्यो ददाम में तद बरतम्मम सक्रदेव प्रपन्नायव तवासमीती जया चतेगे सक्रदमाने एक बार माराम जी ने काया यदि कोई एक भार भी सच्चे हरदय से सच्चे मन से यह कह देगा कि प्रबो हम तुम्हारे हैं तो बोले मैं उसे सदा सदा के लिए अभय कर दूँगा उसे फिर किसी का कोई भय नहीं रहेगा बड़ा सुंदर प्रक् जान में तो वहां राम जी ने पूछा अपने सम्वंत्री गणों को कि वाई विभीशन शर्ण में आये हैं आकरतों रामन का भाई है शक्त्रुई है तो इन्हें शर्ण में लें कि ना लें ये प्रसंग एक बार रामाणुजी संक्रदाय में एक आचारय वुए हैं रामानुजा चार जी के शिश्व हुए हैं श्री धनुर्दर स्वामी तो एक बार श्री रामानुजा चारा ही उनको विशरण शर्णा अगती का प्रसुनो dependent है थे कि भाई विभिशन जी जब शरण में आये तो राम जी ने सब से पूछा कि भाई इनको शरण में लें की न लें इतना सुनते ही धनुरदर स्वामी फूट फूट कर रोने लगे सत्सन चल रहा था सब लोग बैठे हुए थे और वहां प्रणाम किया और प्रणाम करके कौने में जाकर रोने लगे तो जब कथा हो गई तो रामानुजाचारी जी ने पूछा धनुरदर जी को अरे धनुरदर आयो तुम कथा के बीच में से चले गए क्या बात थी कि फोले प्रभो यह दर्वार हमारे लायक नहीं है अरे जहां जैसे शरणागत भक्त के लिए भगवान पूछते हैं कि शरण में लें कि ना लें तो पर हम तो उस शरणागती की श्रूंखला में भी नहीं है हमारा क्या होगा तो हम इस दर्वार के लायक नहीं हैं जहां शरणागतों की जाचपड़ताल की जाती है उनकी परिक्षा ली जाती है रोने लगे धनुर्दा स्वामी तो रामानुजाचार जी ने समझाया बोले धनुर्दा तुम आधी बात सुनके आगए तुमने पूरी कथा नहीं सुन जो भी है तो यह शक्त्रू का भाई हो सकता है हमारा कोई भेद लेने आया हो तो हमारे लिए धातक हो सकता है तो वहां रामजी ने बड़ी संदर बात करी बोले शरणागत को जे तजही निज अनहित अनुमान बोले जो शरणागत को अपने अनहित की भावना से छोड़ गेते हैं कि कई Lawrence यह हमारा बुरा ना कर गई यह तो शत्रू है अरे जो शरण मे आ गया वो अगर हमारा अनहित भी करता है तो वहां शरणागत को स्विकार क करने में वो भी सोचनी की आवशक्ता लुए ते नर पावर बोले ऐसे लोग पावर हैं जो शरणागतों को छोड़ देते हैं और तिनहीं विलोग का तहान उनको देखने में भी पाप लगता है जो शरणागतों को छोड़ते हैं अब परिक्षजी माराज ने देखो कलिक को भी शरण में ले लिया जब हो शरण में हाया तो कलिक से बड़ा कोई दोश्रुक कौन होगा जहां दुराचार है पापाचार ह अना चारत्याचार है वो भी शरण में आया तो उसको भी शरण में ले लिया तो राम जी ने विचार किया कि भले ही ये शत्र भाई है पर विभीषण जी को उन्होंने शरण में ले लिए राम जी ने और वाद गुस्पामी जी ने एक चौपाई लिखी है राम जी ने सिर्दियद 242 डिटव Alfredo ईल्का मधातल द्ट्रावांश जलिए कई के उपर यह बहुना बिचार नहीं कि इसे लेना चाहिक या सिदे उते लंका मारजा राजा वना दिया सुर्दος को माहरें। पेले ही नमितल्ष पूर्व विश्वेष्ट Coronory तो वहां सुक्रिवादी ने पूचा भगवान आप इस समय प्रभू इतने शरणागत वतसल हैं तो आपने विभिशन जी को तो रंका का राजय बना दिया अब पीछे से कहीं मानलो रामन भी शरण में आ जाए तो उसे क्या दो गया वहले उसे मैं अयोध्या दे दूँगा प्रभू जी ने जब शरणागती धर्म का वर्णन किया तो वहां ये दो इश्लोकों का उधरन दिया है एक तो वालमी की रामेड का और गीता जी के शरणागती प्रसंग का वालमी की रामेड की चर्चा की बोले अभयम सर्व भूते पर यह अभय जो शब्द है ये बड़ महत्वपूर नहीं बोले भगवान अभय कर देंगे किससे अभय कर देंगे कार से अभय कर देंगे जन्म मृत्यूं के भैसे अभय कर देंगे बोले ये तो छोटी बात है भगवान अपने भी भैसे जीव को मुक्त कर देते हैं जिसको अभय दान लेते हैं अब कितने शील स जंपन है राम जी हमारी ठाकुट बंदर गुसाइजी ने मानजी में बंडन किया है प्रभु तरुतर कपिडार उपर साहव शीर निद्धान राम जी पेड़ के नीचे वैठे हैं और बंदर वालू जो है जितने बंदर है वो पेड़ के ऊपर वैठे हैं बोले बैया इतनी खुली छोट तो कोई भी नहीं देता है अरे संसार मैं भी किसी की शरण में जाओ तो वो तुम्हें अभे कर देगा पर ये धोड़ी कहेगा त कि इतनी दया है कैसे शरणागत्वतसर हैं कि बंदर वालों के नीचे और महात्मा लोग तो विरोध में और बहुत सी बातें कहते हैं बड़े बंदरों का स्वभाव है जाएंगे तो उपर से मल्मूत्र वित्याग करेंगे और राम जी वहां बैठे हैं बड़े आनंद से बड़े प्रसंद मन से कितना विलक्षण यह मार्ग है शरणागत्य मारग और सभी आचार्यों ने सभी महापुरुष्ण ने भक्ति मारग में जो प्रथम सीडी को कहा बड़े प्रभू के शरणागत हो जाओ हम जितने शरण में चले जाएंगे हम जितने छोटे बन जाएंगे उतना ही वातसल्य उतनी ही उनकी क्रपा प्राप्त होगी हम जितने दीन बनेंगे अब विचार करें जो गोदी का बालग होता है वो कुछ कर नहीं सकता प्रावड भये तेशुत पर माता प्रीती करे ना पाचेली बाता बेटा गोदी में है बच्चा जब तक कुछ नहीं कर सकता तो चौबिस गंटे मां उसका रक्षन पोशन करती है और वो ही बेटा बड़ा हो जाए अपने भणा पीना सीख जाए तो फिर मां प्रेम करती है पर चौबिस गंटे ख्याल नहीं रखती तो हम जितना ठाकुन के गोद का बच्चा बन जाएंगे जितने दीन बन जाएंगे इस मार्व में उतनी ही क्रपा उतना ही पोशन हमें प्राक्त होगा और उनकी क्रपा से पुष्ट हो जाए यही तो पुष्टी है और यह पुष आई है श्री गौडिश्वर संप्रदाय का ग्रंत है भक्तिर साम्रत सिंदु तुमार श्री रूप गोश्वामी जी मेरा जवर्णन करते हैं आना पुल्यस्य संकल्पह प्राति पुल्यस्य वर्जनम रक्षिस्चतीति विश्वासह गोत्रित्व वर्णम तथा आत्म निक रक्षे पकारपण्यम शडविधा श्रणागती श्रणागती की छे बेद गये हैं रूप वस्वामी जी में पहली चीज़ श्रणागती धर्म में आनुकुल्यस्य संकल्पह अपने इस्ट के अनुकूल ही संकल्प मन में आना चाहिए जैसा हमारा इस्ट चाहते हैं जैसा प्रभू चाहते हैं वही हमारे शरीर से मनवध्दी इंद्रिय सर्भूना चाहिए सुर्दाजी का बड़ा सुंदर पद है उस पद में उन्होंने लिखा है कृपा श्री लालन जीवकी चाहिए केवल उनकी कृपा का वरोसा केवल कृपा का उनकी अनुक्रह का कि अपनों दोश विचार सखीरी उनसों कच्छू ना कहिए अपना दोश बोले जो कुछ है सुख है दुख है उसमें अपना दोश मानें कि हमारी गलती है ऐसा नहीं कि भगवान पर दोश अपने लग जाए पिठापुर ने ऐसा कर दिया वो भी हमारा साथ नहीं दे रहे उनकी करपा नहीं है मुले यह मार्ग शिकवा शिकायत का तो है इनने करी करी सो आची अपने सिर पर सही है उन्होंने जो किया वो सब उनका मंगर विधान है तो इतना सुन्दर रखा आनु कुल्यस संकर्पा को सुर्दाजीन अपने शब्दों में फिर बोले प्राती कुल्यस से बढ़ जनम जो इष्ट नहीं चाहते हैं उसका तो मन में कभी विचार भी नहीं आये उस और बढ़ने की बात तो दूर जिसे कपट है कामनाय है चल है जो भगवान से दूर करने वाले बाधा कत्व हैं वो मन में कभी नहीं आने चाहिए और रक्षित शतीती विश्वास है मन में ये विश्वास द्रड हो जाए कि भगवान हमारी रक्षा करेंगे वो ही हमारी रक्षा के हैं अब देखें जब ठाकुर ने जब गिर्राज धारन किया है गिर्राज जी को धारन किया है ब्रजवासियं की रक्षा के लिए भागवत जी में ना सुंदर चित्रान शुक्देव जी ने किया है वोड़ गनवोर वर्ष्पी हो रही है प्रलय काली मेगमालाएं च्छाई हुई है स्तम्ब के समान मोटी मोटी वर्षा हो रही है चल धा प्रगुप से बचने के लिए इंदर की श्रैना में चली जाये लेकिन ऐसे में प्रजवासियों ने एक ही शद कहा हैं तोणादं़ गो कुलं बभुद जी में ने cowaina इस गो को कुल के गो कुशन मतलब समस्थ ब्रजवासियों की समस्थ ब्रजच ऑप ही नांठ हैं आप ही लख्शा के विश्वास किया तो रख्शा हो गई गोत्रे वर्ण हम भगवान का वर्ण कर लें भगवान हमारे हैं और हम भगवान के हैं ऐसा मन में द्रण विश्वास हो जाए आत्म नक्षेप अकारपण्या में आत्म नक्षेप से मतला ठापर को आत्म समरपण कर दिया जाए विल्वाचार जी महाप्रभु का एक बड़ा सुन्दर गद्य मिलता है जिसमें उन्होंने वर्णन किया है किहे नात हजारों वर्ष हो गए भटक रहा हूं भवाटवी में साधन कुछ कर नहीं सकता आपसे मिलने वाली जो तीवर उतकंठा चाहिए वो भी मेरे अंदर नहीं है विर्यकी तीवर स्थती भी मेरे अंदर नहीं है मैं कुछ नहीं कर सकता सिवाय आत्म समरपण के तो वहां उन्होंने एक एक शब्द में लिखा है वो गद्य तो इस मरण में नहीं है लेकिन बहुत संदर भाव दिया है महा प्रभुजी ने कि इस्त्री पुत्र घर परिवार धन संपत्ति जमीन जादाद लोग पर लोग सब कुछ मेंने आपको समरपित कर दिया है कि आत्म निक्षेट है और यदि आत्म समरपन आ जाए तो ब्रह्मा जी ने कहा है भगवान को ब्रह्म मौलीला के बाद स्वैं भगवान ने कहा है कि जिस पूत्रा ने आपको जहर पिलाया उसको तो आपने अपना रूप दे दिया लेकिन जिन प्रजवासियों ने आपको अपना सब कुछ समरपित कर दिया आप उनको क्या देंगे पूत्ना को तो वगवान में सद्गती प्रदान कर दी उर्दुगती दे दी और प्रजवासियों का तो आत्म समरपन था बहुत सुन्दर वहां भी इश्लोप है फिर आगे रक्षे शतीति विश्वासा आत्म रक्षे कारपन यानि दीनता रूप और हमने तो ऐसा सुना है महात्माओं से कि अगर श्रणागती की छटवी वस्तु दीनता आजाए तो बाकी पांच तो अपने आप आजाएंगी क्योंक लिए और यह वह सुंदर आप सब वेश्णमों की मढदिय आकर रगा लेकिन साथ ही आपको एक पहुत सुन्दर शुग सूचना मंगल सूचना हम लोग देने आए हैं बरसाने से शेडाधारानी ने ये मंगल संदेश देने को आप सब व्यश्न होके मत्य हमें भीजा हैं आप सब देखो श्री यमना महारानी जिनके विशय में निंद्दाज जी महाराज का एक पद है नेह कारण यमना जू प्रधम आई हैं ऐसा जिनका युगल रस्क से युगल सरकार से इतना प्रेम है कि भगवान का अवतार बाद में हुआ है यमना जी पहले आ गई हैं गर्ग कोई लीला होगी नहीं तो वहां श्री यादरानी ने कहा यत्र व्रंदावनम नास्ति यत्र नो यमना नदी यत्र गोवर्धनम नास्ति ना तत्र में मना सुखम जहां व्रंदावन नहीं है जहां यमना जी नहीं है और जहां श्री गिराज जी नहीं है वहां मैं नहीं जा गोलोक से भगवान ने इस धराव पर भीजा है क्योंकि धाम नहीं आएगा तो स्वामिनी जी अवतार नहीं लेंगी तो प्रजमंडल आया यमना जी आई हमारे गिर्राज जी आये ग्रिंदावन धाम आया और भाईया श्री यमना जी तो ऐसी प्रयसी है ठापुर की आप तो सब अधिक जानते हैं इतनी प्रयसी हैं हमारे भी व्रिंदावन के रसिकाचार्यों ने एक पद में लिखा है कृष्ण प्रिया रस रास सहचरी व्यास हरोग भगपीर चलो मन कालिंदी के तीर द्वारिका में यमना जी का चतुर्थ पट्ट रानी के रूप में विराजी हुई हैं लेकिन ब्रज व्रंदावन में तो वो साक्षात श्री राधा श्री श्री शाम संदर की प्रयसी के रूप में ह सब वैष्णव केते हैं शाम संदर यमुने महारानी की जई कare जुब के रूपमें अनकी भाहराना करते हैं और यम्ना जिनको देखें ठापुर की त्रई सर्गिक लीला हुई है ब्रज लीला मतुरा लीला और द्वारिका लीला ब्रज में यमिनाजी है मतुरा में यमिनाजी है और द्वारिका में भी यमिनाजी है तीनों सर्ग की लीला का आनंद यमिनाजी को मिला है और यहां तक कि सकंद पु जो मैं आये तो वहां देखा यमना जी को कोई दुख नहीं था उनसे पूछा गया कि आप भी कृष्ण की पट महीशी हैं आपको दुख नहीं है उनके धांगमन का तो बोले मुझे दुख नहीं है क्यों पस्या अधास्य प्रभावेण है मुझे श्री रादारानी की क्रपा से नित्य लीडा में प्रवेश्व लगया है जहां वियोग होता ही नहीं है तो इसलिए मुझे कोई विरे नहीं है कोई कष्ट नहीं फिर यमना जी की करपा से उनस सब राणियों को भागवत कथा सुनने को मिली यह उद्दव जी की करपा से और उद्दव जी किसे जब तो कहना यह था कि वो श्री यमिना मायरानी जो हमारी आराध्या है हमारी इस्ट है और आप सब इससे परिच्छत हैं वो बात मैं नहीं दोराओंगी कि आज यमिना जी की क्या इस्थिति है लेकिन उसके लिए जो पिछले कुछ वर्शों से यमिना जी पुना ब्रज में प्रवाहित हों उनका पूरा प्रवाहा फिर से ब्रज में आये उसके लिए सब वैश्नव आप सब का बहुत कृपा और पुझ आचारे चरन तो भी 15 मर्च को जो यात्रा हुई थी आचारे चरन की कृपा प्राप्त हुई आप भी वहां उस यात गुरुदेव हैं परंपुझ श्री रमेश बाबाजी महाराज जो पिछले साथ वर्षों से देवर्वन धाम में बरसाना में रह रहे हैं अखंड ब्रजवास ब्रज के बाहर नहीं आते जाते तो ब्रज संब्रक्षन के लिए ब्रज की किसी तरह से रक्षा हो ब्रज का ज इसलिए रक्षा होनी चाहिए जिससे अग्रुन पीडिकों दिखा सकें यहां लीला हुई थी यह ग्रिदाग जी हैं इनको धारन किया था यह श्री एमना जी हैं इन परवतों पर कई भूजन धाली है कई ठाकर जी के चरण चन्ने के दर्शन है तो जब लीला स्थल नहीं तो आगे आने वारी पीड़ी क्या दर्शन करेगी यहां तो देखकर बहुत सुंदर लगा ब्रज का एक पूरी तरह से आप सब वश्नवने एक ब्रज का समझो अभिनव अवतार यहां हुआ है इस पश्चयम क्षेत्र में बहुत सुंदर आकर लगा कि पूरा वही ब्रज और वही ब्रज का आनंद जो लोग नहीं जा सकते उनको भी आप सब की क्रपा से आचारे चल्ड की क्रपा से सुलब हुआ है तो यम्ना जी के लिए संगर्श हो राए कई वर्शों से पिछले कई बार यात्राएं हुई इलाबाद से दिल्ली तक लेकन उतनी सब्सक्रा नह मीटिंगें हो रही है बराबर राजनाच जी से अमित शाह जी से मोधी जी से सबसे यम्ना जी के विश्य में मीटिंगें हुई तो शुब संदेश मंगल संदेश ये है कि जो एंजीटी है नेशनल ग्रीन टर्वनल जो पर्यावरन के मुद्द पे लिए एक विशिष उस NGT ने ये आदेश निकाल दिया है कि यमना जी जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी और हर्याना से जहां अतनी कुन में उन्हें रोका गया है बरज में प्रवाहित होंगी ये आदेश निकाल गया है और ऐसा सुना जा रहा है हम लोग कभी यहां है कि दस प्यूमें पानी छोड़ भी दिया गया है ब्रिंदावन के लिए तो हमारी भूमी में हमारी धरापर ब्रज भूमी में श्रीयमना जी का पदारपन हो रहा है लेकिन जो आखरी निर्णय है वो अभी जुलाई के अंत में सुनाया जाएगा तो आप सब वेश्णवों से यह प्रार्थना है कि सब लोग हिरदय से मन से ऐसी प्रार्थना करें यह ठाकुर की मानसी सेवा है वलवाचार जी माराज ने जो तीन प्रकार की सेवाएं जा तो उनमें मानसी सेवा की समय बड़ी आवश्यक्ता है आप सब लोग प्रार्थना करें जिलाई के अंड में और आखरी निर्णय सुनाया जाएगा और आखरी निर्णय यही हो कि यमना जी अपने पूर्ण प्रवहा के साथ जल्दी से ब्रंदावन धाम में तो ऐसी आ प्रदी गई थी उन बिल्डिंगों को भी तोड़ा जा रहा है या तक कि दिल्ली का बस स्टेंड भी उस एरिया में आ गया है तो उसको भी ध्लंस करने का आधिश निकाल दिया गया है तो यमना जी पूर्ण प्रवहा में अपनी जल्दी से जल्दी हम सब को दर्शन पाई दे गया तो उनको 50,000 से एक लाख रुपे तक का जुर्माना हो सकता है तो यह बहुत संदर संकेत हैं बहुत संदर संदेश हैं हम सब वेश्णों के लिए सभी रुपतों के लिए ठाकुर की निरंतर क्रपा हो रही है और एक छोटी सी बात और ब्रज में ठाकुर ने से भी पहले का यह धाम है इसलिए इसको आदि वद्री कहा है यानि उस धाम से उत्राघंड के धाम से भी इसकी कहीं अधित महिमा है तो वहां साड़े-5,000 वर्ष पहले जो लक्षमी नारण घगवान ने श्री राधारानी और ठाकुर जी के नीला विहार के लिए एक हम बता रहे हैं कि अभी दस दिन पूर्व हमारी पुझी बावा महराज और उनके जितने भी कार्य करता है जो भी साधु साध्वियां वहां रहते हैं उन सब ने अपने हातों से वहां ऐसा सेवादान ऐसा परश्रम किया है कि हातों से भावडा और कोदाल लेकर उसको कारे हो जाना चाहिए पूरा रात में तीन वजे तक काम चला और उसके बाद अगले दन दस मिनट केवल दस मिनट ऐसी घंगोर वर्षा हुई कि उस सरोवर में 35 फिट पानी हो गया तो यह ठाकुरी की कृपा हो रही है ब्रज के लीला स्थलों का फिर से जीनुनदार हो रह और आप सभी वैशनव अपनी क्रपा हम हमारे पूर बनाई रखें बस इसी के साथ जैश्री कृष्णाव दो मिनट एक टीपतन करेंगे और फिर समागे राधे किशोरी दया करो हमसे दीन न कोई जग में हमसे दीन न कोई जग में बान गया की तन गढरो राधे किशोरी दया करो सदा धरी दीनन पेशामा यह विश्वास जो मनहीं खरो राधे किशोरी दया करो कवहुं तो कृपा करोगी शामा यही आसनी दार परो राधे किशोरी दया करो दया करो राधे दया करो दया करो शामा दया करो भपों की प्यारी दया करो जो किक्या दिया करो राधे दया करो शामा दया करो जय जय श्री राधे श्री गोड़न्त्रकी जयं श्री वाल्लो हाद्री श्रकी जै श्री कुसाइंजी महाराज की समस्त वेष्ण व्रिंद की